Hello friends, welcome back to my channel. तो जैसे कि आप देख सकते हो, आज हम बनाने वाले हैं डोसा, वो भी मिलेट्स का। तो बहुत ही टेस्टी बनने वाला है और साथ ही में हेल्दी भी। रेसिपी जो है सेम ही है जैसे हम रेगुलर डोसा बनाते हैं, सोकिंग करके फिर प्रोसेस करने के बाद। और यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ हेल्थ फील्ड्स का ऑर्गेनिक ब्राउन टॉप मिलेट, जो कि बहुत ही हेल्दी होता है और ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है।
तो यहाँ
पर हम ब्राउन टॉप मिलेट, दाल, राइस और थोड़े से मेथी सीड्स को भिगो कर रख देंगे कम से कम पाँच से छः घंटा। यहाँ पर मैं ब्राउन टॉप में मिलेट का यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी मिलेट इसमें यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए, इस तरह से हमें पहले धो कर इसे सोक करना है। जितनी क्वांटिटी मैंने यहाँ पर यूज़ की है, मेजरमेंट मैं मेंशन कर रही हूँ। तो सारी चीज़ों को सोक होने देंगे और उसके बाद हम जब इसे ग्राइंड करेंगे तो हम यहाँ पर वन फोर्थ कप जो है पोहा का यूज़ करेंगे। पोहा हमें तभी सोक करना है।
ये जो।
डोसा है बहुत ही बढ़िया बनता है, क्रिस्पी, क्रंची और सॉफ्ट भी। तो ये देखिए, सारी चीज़ों को हम सोक करने के बाद ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करते समय पानी का यूज़ कम करें और ग्राइंड करने के बाद सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसे फर्मेंट होने के लिए ओवरनाइट या फिर कम से कम दस घंटे के लिए रख देना है ताकि ये अच्छे से फर्मेंट हो जाए। कोई भी साउथ इंडियन रेसिपी में मेथी सीड्स जो है आप ज़रूर यूज़ कीजिए, उससे जो है रेसिपी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। ये देखिए, हमारा ये जो बैटर है डोसे का बहुत ही अच्छी तरह से फर्मेंट हो चुका है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी चीनी ऐड कर देंगे और इसके डोसे बनाएंगे। आप चाहें तो उत्तपम भी बना सकते हो, पेपर डोसा, स्पॉन्ज डोसा बना सकते हो बटर या ऑयल के साथ। तो ये देखिए, हमारा परफेक्ट Crispy dosa बनकर रेडी है, एकदम रेस्टोरेंट में जैसे मिलता है सेम। तो आपको बिल्कुल भी फ़र्क नहीं लगेगा कि ये मिलेट से बना है या सिर्फ दाल राइस से। तो इस तरह से आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सेव ज़रूर करें। Thanks for watching.